हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel healer of the ages 717 tarot पे। मैं हूँ प्रिया और मैं लेकर आ गई हूँ आप लोग के लिए फिर से एक और पिक अ कार्ड रीडिंग और आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। सो, आज मैं आप लोग के लिए जो रीडिंग लेके आई हूँ, इस रीडिंग में हम लोग देखेंगे कि ये जो आज फुल मून है ये आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। वैसे भी आज शरद पूर्णिमा है, सो ये वाली जो एनर्जीज है इनका इम्पैक्ट हर किसी की लाइफ में बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो इस फुल मून के साथ आप लोगों के जीवन में कौन से बदलाव आ रहे हैं, क्या कुछ आपके लिए you know interesting है, क्या कुछ यहाँ पे आप लोगों के लिए खास है, ये सारी चीज़ें हम इस रीडिंग में देखेंगे। साथ के साथ इसकी जो एनर्जीज रहेंगी वो इस फुल मून से लेके जो नेक्स्ट फुल मून रहेगा जो कि नवंबर में रहेगा तब तक के लिए रहेंगी। ओके, सो यहाँ पे जो भी guidance होगी आप लोग के लिए, जो भी एडवाइस होगी वो भी मैं आपको देने की कोशिश करूँगी। सो, यहाँ पे मैंने आप लोग के लिए दो ऑप्शंस रखे हुए हैं। ऑप्शन फर्स्ट के लिए यहाँ पे है अथॉरिटी। अगर आप लोग इस कार्ड से अट्रैक्ट हो रहे हैं अथॉरिटी नंबर फोर, तो आप इसको चूज कर सकते हैं। एंड ऑप्शन टू के लिए है यहाँ पे positive movement forward. Okay, so option two के लिए है number eight positive movement forward. तो आप लोगों को अपनी आंखें बंद करनी है, डीप ब्रीदिंग करनी है, ईश्वर को याद करना है और उसके बाद इन दोनों में से जिससे भी आप ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हो, जो भी कार्ड आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो, आपको वो चूज़ कर लेना है। इनके टाइम स्टैम्प्स जो भी होंगे नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, तो वहाँ से जाके आप डायरेक्टली आपकी रीडिंग देख सकते हैं। एंड ऑल्सो गाइस, ये एक जनरल रीडिंग है, सो हो सकता है आप लोग के साथ रेजोनेट करे और हो सकता है ना भी करे। सो आप लोग एक ओपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा। और अभी हम ऑप्शन फर्स्ट के साथ ही रीडिंग स्टार्ट करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, तो अगर आप लोगों ने ये अथॉरिटी का कार्ड चूज़ किया है तो देख लेते हैं ये फुल मून आपकी लाइफ में क्या कुछ खास लेकर आ रहा है, क्या कुछ यहाँ पे आप लोग के साथ होने वाला है, कौन से बदलाव आ रहे हैं, कौन से चेंजेस आ रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे मुझे जो इस कार्ड के साथ आप लोग के लिए मैसेज मिल रहा है ऑप्शन फर्स्ट, वो ये कि किसी तरीके से आप लोग खुद को समझने वाले हो, लाइक आपके लिए कौन सी चीज़ें अच्छी हैं कौन सी नहीं हैं। बहुत सारी चीज़ों को आप अपनी लाइफ में से निकाल रहे हो, let go कर रहे हो, जो हैबिट्स आपके लिए अच्छी नहीं है, जो आपको और ज़्यादा प्रॉफिट नहीं दे रही हैं। तो काफ़ी ज़्यादा you know जैसे अपने अराउंड हेल्दी बाउंड्रीज क्रिएट करना कि मुझे किसी की हेल्प करनी है तो किस हद तक करनी है, कहाँ तक करनी है, अपनी लिमिट सेट करना, अपने गोल सेट करना और एक लाइफ में एक नई अप्रोच यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए देख रही हूँ। बहुत ज़्यादा आप लोग हो सकता है अपने काम के ऊपर फोकस्ड रहें, बहुत ज़्यादा ये ऐसी एनर्जी है ना, एकदम से प्रैक्टिकल हो जाना, प्रैक्टिकली चीज़ों को हैंडल करना, प्रैक्टिकली सोचना। और थोड़ा सा यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आप लोग इमोशनली ना सोचो, इमोशंस को आप थोड़ा सा सप्रेस करो, लेकिन ये जो एनर्जीज है ना ये ऐसी हैं कि आपको सक्सेस दिलाएंगी, ठीक है। आपको आपके कैरियर में अगर आपके कुछ भी गोल्स हैं, आप कुछ भी अचीव करना चाहते हो, तो ये वाली जो एनर्जीज हैं जिनमें आप टैप इन कर रहे हो ये आपको सक्सेस दिलाएंगी। ओके, सो अभी मैं यहाँ पे सबसे पहले एनर्जीज ही चेक करती हूँ आप लोगों की। ऑप्शन फर्स्ट, Second chakra, okay, hmm, blossoming abundance, very nice. Community, door to value. मैंने कहा ना ये ऐसी एनर्जीज हैं जो आपको सक्सेस दिलाएंगी। मैं आपको अगर थोड़ा सा बताऊं, ये अगला एक महीना जो है इस फुल मून के साथ आप कहीं ना कहीं इस एनर्जीज में टैप इन कर रहे हो कि मुझे किन लोगों से फ़ायदा हो सकता है, कौन से लोगों से मुझे प्रॉफिट मिल सकता है, बेनिफिट मिल सकता है। ऐसे लोगों के साथ आप थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना स्पेंड करना पसंद करेंगे। आपके कैरियर के लिए आप कुछ बिजनेस पार्टनर्स चूज़ कर सकते हो या फिर कोई ग्रुप में आप प्रोजेक्ट कर सकते हो, लेकिन आपका पूरा की पूरा फोकस है ग्रोथ, अबंडेंस, पैसा, नेम फेम, इन सारी चीज़ों के ऊपर। आपको ऐसा लगता है कि मैंने बहुत समय बर्बाद कर दिया, मैंने बहुत सारा समय अपना जो है वो उन चीज़ों पे इन्वेस्ट कर दिया जहाँ पे मुझे नहीं करना चाहिए था। आप लोग पैसे को इस वक्त बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दोगे, ठीक है। देखो मैं ऐसे नहीं कह रही हूँ ये गलत है, of course it is not wrong, क्योंकि हमारी जो ज़रूरतें हैं वो पैसे से ही पूरी होती है। पैसे से सारी चीज़ें नहीं मिलती, लेकिन बहुत कुछ पैसे से ही होता है भाई इस दुनिया में। तो आपका फोकस यही रहेगा कि अगर मेरे पास पैसा होगा तो मैं दूसरों की हेल्प कर पाऊँगी, मैं दूसरों की मदद कर पाऊँगी, मैं दूसरों को जो भी मेरी विशेज़ हैं, मेरे सपने हैं, मेरा सोल पर्पस है, वो मैं पूरा कर पाऊँगी। तो यहाँ पे आप स्टेप बाय स्टेप आगे चलना चाहते हो, है ना। तो सबसे पहला फोकस भाई अपने कैरियर के ऊपर है, अपने फाइनेंसेस के ऊपर है। अभी यहाँ पे पता है कैसी एनर्जीज हैं कि जो लोग आपकी एनर्जीज को सक करते थे, जो भी लोग आपको ड्रेन फील करवा देते थे, आप उन लोगों से तो डिस्टेंस करोगे, ठीक है। और कुछ ऐसे लोग जो आपको मोटिवेट करते हैं आगे बढ़ने के लिए, या फिर आपको इंस्पिरेशन मिलती है उन लोगों से, उनके तौर तरीके से, उनके काम करने के तरीके से, तो आप ऐसे लोगों के साथ टाइम ज़्यादा स्पेंड करोगे। सेकंड चक्रा का यहाँ पे कार्ड आया है, तो ये चक्रा आपका थोड़ा सा हाईलाइट रहने वाला है। आप थोड़ा सा सेकंड चक्रा के बारे में पढ़िएगा। सेकंड चक्रा मतलब आपका सेक्रल चक्रा, आपका स्वाधिष्ठाना चक्रा, यानी कि जो भी काम करना है वो क्रिएटिव, you know, creativity के साथ करना है, क्रिएटिव होके आपको करना है, क्रिएटिविटी के ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि आप दूसरों से अलग, दूसरों से यूनिक आप क्या कर सकते हो, किस तरीके से आप खुद को you know best से बेस्ट आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, इन सारी चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान देना है। लाइक अपनी लाइफ में अम, ये ऐसी एनर्जीज है कि अपनी लाइफ में जैसे अपने घर को भी ना बड़ा क्रिएटिवली डेकोरेट करना, हाँ, तो ये यहाँ पे कहा जा रहा है। एक चीज़ ये भी है भाई कि अगर रिश्तों में कुछ आ, कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, आप लोग अगर रिलेशनशिप में हो, आपकी शादी हो गई है, तो सामने वाले पर्सन को भाई थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि झगड़ा क्यों हो रहा है, सामने वाले पर्सन की क्या ज़रूरतें हैं, वो कैसे सोचते हैं, वो कैसे चाहते हैं, तो उन सारी चीज़ों को आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। और अगर आप लोग सिंगल हो तो अपने जजमेंट्स रिलेशनशिप पे पास करना बंद कर दीजिए। यानी कि आप जैसे सिंगल हो और आपने पहले ही बहुत सारे जजमेंट्स बना रखे हैं, लोग ऐसे होते हैं, ऐसे करते हैं, ये सारी चीज़ें भाई, वो सारी जो नेगेटिव चीज़ें आपने सोची हैं, सुनी हैं, उनको थोड़ा सा अवॉइड करिए। और यहाँ पे एक वननेस की एनर्जी, एक होलनेस की एनर्जी इसके साथ आपको काम करना है। सबको अपना मानना है भाई, सबको अपना समझना है, ठीक है। और प्यार की एनर्जीज के साथ यहाँ पे काम करना है, प्यार की एनर्जी के साथ आपको जुड़ना है। जिस तरीके से आम, आपका जो प्यार है ना <laughs> अपने काम से आप लोग प्यार करोगे, ऑप्शन फर्स्ट ये यहाँ पे आ रहा है। अपने काम से प्यार करना, अपने काम को you know सारी इंपॉर्टेंस देना, वो चीज़ है यहाँ पे। तो जिस तरीके से जब पता है क्या है, यूनिवर्स में प्यार की जो ताकत होती है ना, उसको बहुत ऊपर रखा गया है। तो यहाँ पे प्यार को ही फैलाना है, प्यार की ही एनर्जीज को यहाँ पे you know मतलब स्प्रेड करना है अपने अंदर से, और सबके लिए प्यार अपने मन में रखना है। किसी के लिए भी जजमेंट्स, हेट्रेड, ये सारी चीज़ों को आपने नहीं रखना है, ठीक है। सो चलिए अभी मैं tarot से भी देखती हूँ यहाँ पे कुछ और भी कार्ड्स। ऑप्शन फर्स्ट देखते हैं भाई ये फुल मून से क्या कुछ आपकी लाइफ में बदलाव हो रहे हैं। Option first, the devil, hmm eight of pentacles, hmm, the emperor, okay. आप सही और गलत की पहचान बहुत अच्छे से सीखने वाले हो ऑप्शन फर्स्ट। आपको समझ में आ रहा है कि आप पहले गलती कहाँ पे कर रहे थे, आपसे कहाँ पे, किस वजह से आप पीछे रह जा रहे थे, किस वजह से आपको सक्सेस नहीं मिल रही थी, क्या वो रीज़न था, उसको ओवरकम किस तरीके से कर सकते हो, अपनी एनर्जीज़ को किस तरीके से सेव कर सकते हो, अपनी लाइफ में बैलेंस किस तरीके से लेके आ सकते हो, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं ऑप्शन फर्स्ट आम, आप लोग समझने वाले हो। मुझे ऐसा लगता है हो सकता है आपको कोई एक ऐसी बुक मिल जाए जिसमें आपके सारे सवालों का जवाब हो, जिसमें वो बुक आपके लिए बहुत काम कर जाए। वहाँ पे जो टीचिंग्स हैं, देखो सारी ही बुक्स अच्छी होती हैं, लेकिन किसी के लिए कोई सूट कर जाती है। मैंने जो देखा है किसी को कोई सूट कर जाती है। <laughs> हाँ, तो वैसा ही यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि वो रियलाइज़ होना कि हम कहाँ गलती कर रहे थे, हमें हमारे अंदर क्या बुरी आदतें हैं, कौन सी बुरी हैबिट्स हैं, तो उन सारी चीज़ों पे ओवरकम करना। साथ में अगर कुछ लोगों का यहाँ पे पास्ट में कोई रिलेशनशिप रहा है।
टॉक्सिक या फिर कोई एक्स वगैरह भाई आप लोगों के यहाँ पे रहे हैं और आप ऐसा था कि अभी तक जैसे ना उनको माफ़ नहीं कर पाए, उन चीज़ों से आप आप निकल तो गए लेकिन फिर भी निकल नहीं पाए। तो यहाँ पे आप उनको let go कर रहे हो, यहाँ पे आप समझ पा रहे हो कि इन एनर्जीज़ की वजह से मेरी लाइफ में स्टकनेस आ रही है, भाई मैं आगे नहीं बढ़ पा रही हूँ, नहीं बढ़ पा रहा हूँ। तो आप वहाँ पे चीज़ों को let go कर रहे हो और बेसिकली ये ऐसी एनर्जी है ना, अपने काम से काम, you know, काम से काम रखना, अपने काम पर ध्यान देना और रेस्ट। आपने पूरा प्लानिंग बना ली है कि अभी तो मुझे मेरे काम पे ध्यान देना है, इसके बाद मैं और चीज़ों को भी मैनेज करूँगा। तो पूरी प्लानिंग, पूरी स्ट्रेटजी के साथ अभी आप लोग आगे बढ़ रहे हो। इस महीने आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ सकती हैं, ठीक है, किसी तरीके से। और यहाँ पे एक मैसेज ये भी है कि जो भी प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में चल रही हों या जो भी चीज़ें हों, उनको ना अपने माइंड से, वैसे मैंने कहा कि बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल एनर्जीज में आप लोग ऑलरेडी रहने वाले हो। यहाँ पे अथॉरिटी का कार्ड आप लोगों ने चूज़ किया है और यहाँ पे दी एम्परर की भी एनर्जी है। बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो है ना मैस्कुलिन एनर्जीज में आप लोग जा रहे हो ऑप्शन फर्स्ट, लेकिन मैं फिर भी कहूँगी कि एनर्जीज को बैलेंस रखिएगा, ठीक है ना, because एक ह्यूमन बॉडी है ना, हर किसी इंसान के अंदर मैस्कुलिन एंड फेमिनिन दोनों ही एनर्जीज होती हैं, तो हमें दोनों को ही बैलेंस रख के आगे बढ़ना पड़ता है। लेकिन इस वीक, सॉरी इस वीक नहीं, I don't know मैंने वीक क्यों बोला, ये जो मंथ है, ये जो महीना रहेगा, इस फुल मून से नेक्स्ट फुल मून, यहाँ पे आप मैस्कुलिन एनर्जी को ज़्यादा ही सपोर्ट करोगे, ऐसा यहाँ पे मैं देख रही हूँ। पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, नई शुरुआत करना, बहुत सारी नई चीज़ें सीखना, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे आपके लिए आ रही है। चलिए तो अभी मैं यहाँ पे कुछ डायरेक्ट मैसेजेस भी लेती हूँ, डायरेक्ट आपके लिए क्या guidance है। ऑप्शन फर्स्ट, बहुत समझदारी आ रही है भैया ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों के अंदर, बहुत समझदारी से आगे बढ़ना, मैच्योरिटी, ये सारी समझदारी आपको ना आपके एक्सपीरियंसेस से आई है, क्योंकि आपने, आप गिरे भी बहुत हो, फेलियर भी झेला है, तो अभी पता है भाई संभल के कैसे निकलना है आगे, है ना। तो वही यहाँ पे है पूरी स्ट्रेटजी, पूरी प्लानिंग। तो भाई प्लानिंग स्ट्रेटजी अपनी बना लो अगर अभी तक नहीं बनाई है तो, ठीक है। तो चलिए अभी मैं यहाँ से देख लेती हूँ डायरेक्ट मैसेजेस आप लोगों के लिए क्या है। Option first, surrender to the divine. Okay, so यहाँ पे भाई आपसे कहा जा रहा है कि मेहनत करो और डिवाइन को सरेंडर कर दो। देखो हम मेहनत करते हैं और फिर हमें पता है क्या इच्छा होती है कि हमें इतना रिजल्ट मिल जाना चाहिए, हमारे, हमें इस, इस महीने हमारा इतना टर्नओवर हो जाए, इतना इतना ये सब कुछ हो जाए। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है मेहनत करो और सब कुछ डिवाइन को सरेंडर कर दो कि मेरी मेहनत भी आपको समर्पित है, अब आपको जैसे अच्छा लगे, आप मुझे जो देना चाहें। तो यहाँ पे सरेंडर करके अगर आप चलोगे ना तो वो होता है ना कभी कभी धैर्य खो देना, गिव अप कर देना, वो तावलापन होना, वो सारी चीज़ें आपने नहीं होंगी और आप एकदम पीसफुली अपना काम करते जाओगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे अपने सरेंडर करने को कहा जा रहा है। साथ में भाई एक और चीज़ के लिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर आप किसी को माफ़ नहीं कर पा रहे हो, किसी को आम, बहुत चाह रहे हो कि माफ़ कर दूं पर नहीं कर पा रहे हो, तो यहाँ पे कहा जा रहा है उसके लिए भी कि डिवाइन को सरेंडर कर दे, डिवाइन के हाथ में सौंप दे। भाई इस पर्सन ने मुझे ऐसे, एक बार ही सोचें कि इस पर्सन ने मुझे, भगवान जी जिस भी रूप में आप मानते हो, मुझे ऐसे ऐसे तकलीफ दी, मैंने इतना कुछ सफ़र किया, अभी आप जानो, आप देखो आपने क्या करना है और आप अपने ऊपर से वो बोझ को हल्का करके सब कुछ डिवाइन को सौंप दो, ठीक है ना। ये यहाँ पे कहा जा रहा है। न्यू रोमांटिक साइकिल <laughs> बिगिंस। तो वही कोई पर्सन आपकी लाइफ में आ सकते हैं। ये भी पॉसिबल है कि ये जो पर्सन है वो आपके काम के थ्रू, आपके वर्क के थ्रू आपकी लाइफ में आए। देखो यहाँ पे भी स्केल था, ठीक है, लाइफ में बैलेंस आना, लाइफ में बैलेंस को फाइंड करना। एंड यहाँ पे भी लिब्रा एनर्जी है, तो आप लोगों में से बहुत सारे लोग लिब्रा हो सकते हैं या फिर से किसी लिब्रा पर्सन से आप लोगों की मुलाकात हो सकती है, ठीक है। स्कॉर्पियो, लिब्रा, एरीज, ये कुछ मुझे ज़ोडिएक यहाँ पे हाईलाइटेड हो रहे हैं। लिब्रा की बहुत एनर्जीज हैं यहाँ पे। Option first, hmm, you are good enough. भाई अपने ऊपर भरोसा रखना है, यहाँ पे अपने ऊपर विश्वास रखना है, अपने ऊपर भरोसा रखना है, खुद को किसी से भी कम नहीं समझना है। एक चीज़ यहाँ पे कही जा रही है कि जो भी काम आप करने जा रहे हो ना, कभी-कभी थोड़ा सा डिले हो सकता है और ये डिले भी शायद आपके लिए एक टेस्ट ही होगा। यूनिवर्स आपको टेस्ट कर रही होगी, आपकी परीक्षा ले रही होगी। तो कभी भी ना अपने फेथ, अपना कॉन्फिडेंस को डगमगाने नहीं देना है। आप लोग चाहें तो जो ग्रीन एवेंचुरिन क्रिस्टल रहता है आप लोग उसको यूज़ करें, वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। लक को बूस्ट करता है भाई वो क्रिस्टल। मैं दिखाती हूँ, मेरे पास पड़ा हुआ है। एक्चुअली मैंने एनर्जाइज करने के लिए आज सारे क्रिस्टल्स निकाले हुए हैं, आज फुल मून है। सो ये है ग्रीन एवेंचुरिन, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आपके लिए बहुत अच्छे तरीके से वर्क करेगा। सो, आप इसको यूज़ कर सकते हो, इसका ब्रेसलेट पहन सकते हो। ओके, सो अभी और देखते हैं messages. Option first, nothing is yet set in in stone. तो अभी भी यहाँ पे कहा जा रहा है कि कुछ भी पत्थर की लकीर भी नहीं है। अगर इन केस कहीं फंसे हुए हो, अपने ऊपर डाउट हो रहा है, तो अपने ऊपर भरोसा रखो, उस सिचुएशन से आप निकल जाओगे, ठीक है। It's time to release negativity. तो मैंने पहले ही कहा, किसी को माफ़ नहीं कर पा रहे हो, कुछ स्टक इमोशंस हैं आपके मन में आ, किसी पर्सन के लिए, तो अभी इन सब चीज़ों से निकलने का वही वक्त आ गया है। देखो स्कॉर्पियो यहाँ पे एनर्जीज आ भी गई आप लोगों के लिए। सो स्टक एनर्जी से निकलने का वक्त है, नेगेटिविटी को रिलीज़ करें और अगर आपके अंदर नेगेटिविटी है ना, तो कुछ लोग को तो फुल मून वाले दिन बहुत ज़्यादा you know anxiety attacks वगैरह ऐसी चीज़ें रहती हैं, या फिर कुछ लोगों को न्यू मून वाले दिन रहती है। तो अपने आप को थोड़ा सा चेक करना, ठीक है? तो आपको पता चलेगा भाई पर्जिंग होती है क्योंकि, ठीक है। तो अभी हम यहाँ से और देख लेते हैं एंजल्स की तरफ से आपके लिए डायरेक्ट मैसेजेस क्या हैं। ऑप्शन फर्स्ट, नो। हम्म सो यहाँ पे एंजल्स की तरफ से भाई नो है। इन केस अगर आपके मन में कोई सवाल चल रहा था जिसका जवाब आप जानना चाहते थे तो नो है। इन केस अगर आप लोग ऐसा सोच रहे थे कि मैं कोई शॉर्ट प्रोसेस को अपना लूँ या फिर मुझे शॉर्ट टाइम में ज़्यादा प्रॉफिट हो जाएगा, मैं इस रास्ते को चूज़ कर लूँ, लेकिन वो रास्ता शायद से सही नहीं हो, लीगल नहीं हो, इलीगल हो, या कोई आपको फंसाना चाह रहा हो, बिकॉज यहाँ पे देखो डेविल की एनर्जी है, टेम्पटेशन। कुछ लोग आपका फ़ायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं, कुछ लोग आपको just like you know cheat करना, ट्रैप करना, आपको अपनी बातों में फंसाना। तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि भाई संभल के चलना है और सही रास्ते को ही चूज़ करते हुए आप लोगों को आगे बढ़ना है, ठीक है। पैसे की लालच में मत आना ऑप्शन फर्स्ट। देखो पैसा मतलब आपने जो अपना एक गोल को पूरा कर रहे हो, एम को पूरा कर रहे हो, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अपने काम को पूरी ऑनेस्टी के साथ यहाँ पे आप करना, ओके। ओके अच्छा, तो एक काम आप और कर सकते हो, इस कार्ड का अभी के अभी स्क्रीनशॉट लेना, ठीक है। इस कार्ड का स्क्रीनशॉट लीजिए, ओके। सो आप मेडिटेट करिएगा अगर आपको, ठीक है ना, आप मेडिटेशन करिएगा और उसके बाद आप इस स्क्रीनशॉट को देखिएगा, आपको खुद पता चल जाएगा कि एंजल्स आपको किस लिए नो बोल रहे हैं, ठीक है। एंजल से पूछिएगा कि ये नो आपने मुझे क्यों बोला है, अगर ये पूरी रीडिंग आपसे रेजोनेट करी है तो। तो आपको अगर कुछ है तो भाई आपको आपके सवाल का जवाब ज़रूर मिलेगा। बी असर्टिव, यहाँ पे यही कहा जा रहा है, अपने बारे में सोचो, <laughs> पहले अपना भला करो उसके बाद दूसरों का भला करना। भाई ये यहाँ पे सीधे सीधे मैसेज आपके लिए है। थोड़ा सा फ्लेक्सिबल भाई अपनी लाइफ में रहना है, कुछ डिसीजंस लेने पड़ सकते हैं, और बिकॉज आप अपने बारे में सोच रहे हो तो कुछ लोग आपसे खफा भी हो सकते हैं, है ना। ये भी यहाँ पे एनर्जीज है। वन मोर प्लीज। कॉम्प्रोमाइज़, तो कुछ कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पे हो सकता है आप लोगों को करना पड़े किन्हीं कुछ चीज़ों में, तो करना पड़ता है डियर। समटाइम्स हमें कॉम्प्रोमाइज़ बहुत सारी चीज़ों में करना पड़ता है, एडजस्टमेंट हमें बहुत सारी चीज़ों में करना पड़ता है, जस्ट फॉर पीस, शांति के लिए। और यहाँ पे भी देखो भाई लिब्रा एनर्जी अगेन स्केल आया है आप लोगों के लिए, बैलेंस बनाना है, बैलेंस अपनी लाइफ में से नहीं खोने देना है। ओके, सो ऑप्शन फर्स्ट ये है आप लोगों की रीडिंग, एंड आई होप आप लोगों को ये रीडिंग पसंद आई हो, अच्छी लगी हो।
comments करके अपने फीडबैक में से ज़रूर शेयर करिएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड अगर आप लोग मुझसे क्रिस्टल्स परचेज़ करना चाहते हो या फिर Personal Readings के रिगार्डिंग आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो। दोनों की ही जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। स्कैमर से सावधान रहें, मैं अपना नंबर कभी भी कमेंट बॉक्स में शेयर नहीं करती हूँ। ओके, सो इस रीडिंग के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ आप लोग से नेक्स्ट रीडिंग में। बाय। हेलो ऑप्शन टू। सो अगर आप लोगों ने ये पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड का कार्ड चूज़ किया है तो देख लेते हैं ये फुल मून आप लोगों की लाइफ में कौन से बदलाव लेकर आ रहा है, कौन से चेंजेस लेके आ रहा है, क्या कुछ यहाँ पे आप लोगों के साथ खास होने वाला है एंड साथ में क्या guidance है, क्या एडवाइस है। तो सबसे पहले इस कार्ड को देख के मुझे यहाँ पे आप लोग के जो मैसेज मिल रहा है, जैसे किसी भटके हुए को राह मिल गई। You know, कोई पर्सन था, कोई एक इंसान था जो जैसे अपने सोल पर्पस को ढूँढने के लिए भटक रहा था, अपनी खुशी को ढूँढने के लिए भटक रखा, भटक रहा था, या फिर से ऐसे कहें कि उसे ज़िंदगी में क्या चाहिए वो इस चीज़ को ही ढूंढ रहा था, वो खुद को ही ढूंढ रहा था। तो यहाँ पे जैसे कि उसको वो राह मिल जाना कि कहाँ पे जाके उसको ढूंढना है, कहाँ पे किस तरीके से करना है। साथ में क्लैरिटी मैं आप लोगों की लाइफ में आते हुए देख रही हूँ, अपनी डेस्टिनी की तरफ, अपने भाग्य की तरफ आप आगे बढ़ रहे हो। जो आप अपनी किस्मत में जैसे कहते हैं ना वो लिखवा कर लाए हो, जो सोल पर्पस आप ईश्वर के साथ वो जो कॉन्ट्रैक्ट है जो आप करके आए हो, कहीं ना कहीं आप उसको पूरा कर रहे हो। और जब उसको पूरा कर रहे हो तो आपकी लाइफ में जो चीज़ें आप ढूंढ रहे थे वो खुद ही आपको मिल रही हैं, वो खुशी, वो सेटिस्फेक्शन। सो काफ़ी ऐसी एनर्जीज हैं you know कि जिस चीज़ के लिए आप बने थे, अ, बने से थे, मेरा मतलब जिस चीज़ के लिए आप इस दुनिया में आए थे ऑप्शन टू, कहीं ना कहीं उसकी तरफ आप आगे बढ़ रहे हो। हम्म। ओके, सो भाई जो भी काम कर रहे हो ऑप्शन टू, उसमें ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी, ये भी यहाँ पे आप लोगों के लिए मैसेज है, ठीक है। तो चलिए अभी हम देखते हैं यहाँ पे कार्ड से आप लोगों के लिए क्या मैसेजेस हैं। Option two, broken heart, okay, goddess of the moon, एक अवेकनिंग है यहाँ पे, एक अवेकनिंग है, जैसे कहते हैं ना वो आँखें खुल जाना। अभी तक एक पर्सन था वो भटक रहा था, वो रो रहा था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जैसे वो जगा दिया गया आपको <laughs> कि तुम क्या करने आए थे और तुम क्या कर रहे हो। इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। काफ़ी सारी हीलिंग मैं देख रही हूँ कि आपकी तरफ आ रही है, काफ़ी सारा खुद को हील कर रहे हो, अपने आप को पहचान रहे हो। बहुत सारी जो आपके अंदर छुपी हुई पावर्स हैं ना ऑप्शन टू, कहीं ना कहीं उनसे वाकिफ़ हो रहे हो।
इवन हर पर्सन के अंदर देखो बहुत सारी छुपी हुई शक्तियाँ होती हैं, ठीक है, बिकॉज हम उस परमात्मा के ही तो हिस्सा है ना, लेकिन हम उन पावर्स का मैं बोलूँ तो कुछ परसेंट यू नो बहुत कम ही यूज़ कर रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पे जैसे आप वो जान पा रहे हो, जो अपनी आपकी जो लाइफ का सीक्रेट है ना, आप उसको जान पा रहे हो ऑप्शन टू। और उसको जब आप जान रहे हो तो जैसे कहते हैं ना, इतनी जल्दी से चीज़ों को मैनिफेस्ट कर लेना, बिल्कुल चुटकियों में, जो आपने चाहा वो एकदम चुटकियों में मैनिफेस्ट कर लेना, तो वो चीज़ मैं यहाँ पे देख रही हूँ। बिल्कुल यहाँ पे ऐसी एनर्जी है काया पलट। एक पर्सन था बहुत ज़्यादा रोतू धोतू टाइप, इमोशनल, जल्दी से एनजाइटीज वरी में आ जाना, परेशान हो जाना, दुखी रहना, अपनी ज़िंदगी को कोसना, और फिर कम्प्लीटली दूसरी तरफ एनर्जी शिफ्ट हो रही है कि जहाँ पे एक पर्सन कॉन्फिडेंट है, उसको अपनी पावर्स के बारे में पता है, जो अपनी लाइफ से खुश है, जो ग्रेटिट्यूड की एनर्जी में रह रहा है, जो अपने सोल पर्पस को पूरा कर रहा है। तो बिल्कुल यहाँ पे यू नो मैं ऐसे नहीं बोलूँगी यूनिवर्सल एनर्जीज़ के साथ अलाइनमेंट है, बल्कि आपके अंदर ही जो छुपी हुई एनर्जीज़ है ना, उनके साथ आपका अलाइनमेंट हो रहा है। आपकी इंट्यूशन बहुत अच्छी हो रही है। ऐसा भी हो सकता है कि पहले से ही चीज़ें कुछ होने वाली हों, आपको पहले से ही इंट्यूशन आ जाए, आपको पहले से ही खबर हो जाए। तो स्पिरिचुअली बहुत सारी ग्रोथ ऑप्शन टू आप लोगों के लिए देख रही हूँ। ब्रोकन हार्ट का कार्ड है, यानी कि एक टावर मोमेंट, कुछ तो आपकी लाइफ में ऐसा हो सकता है, आप, आप शायद इस, अम, इस फेज से गुजर रहे हो जहाँ पे दिल टूटा हुआ है, कोई सपना पूरा नहीं हुआ, कोई सपना टूट गया, किसी पर्सन के साथ कुछ प्रॉब्लम्स हो गई, सेपरेशन में आ गए आप लोग, लेकिन उसी के चलते ये सारी अवेकनिंग भी आप लोगों की लाइफ में आ रही है। कहते हैं ना कि जो कुछ होता है अच्छे के लिए होता है, जो कुछ होता है किसी न किसी रीज़न से होता है, तो ये वही एनर्जीज आप लोग के लिए यहाँ पे आई है। केयरिंग कनेक्शन का यहाँ पे कार्ड है, तो ये कार्ड मुझे बस यही बोल रहा है कि जो आपने खोया है ना, आपको कुछ उससे बहुत अच्छा मिलेगा। अगर वही रिश्ता वापस आना होगा तो वही रिश्ता मतलब सही हो जाएगा, वो पर्सन आपकी लाइफ में वापस आ जाएगा, या फिर से कोई ऐसे पर्सन जिनको आप डिज़र्व करते हो। लेकिन जो कुछ होगा अभी अच्छा ही होगा, आपके भले में ही होगा, आपके फेवर में ही होगा। हम्म, काफ़ी अच्छी एनर्जीज हैं ये ऑप्शन टू आप लोगों की, काफ़ी मतलब अच्छी क्या बोलूँ मैंने, ये तो एकदम यूनिक एनर्जीज हैं। <laughs> चलिए मैं यहाँ पे अभी tarot से भी देखती हूँ आप लोगों के लिए क्या मैसेजेस आते हैं, कौन से बदलाव आ रहे हैं भाई। ऑप्शन टू, ये तो बहुत बड़े चेंजेस हैं, जैसे मैंने कहा बिल्कुल काया पलट। Option two, ten of swords, किसी चीज़ की एंडिंग तो हुई है, किसी रिश्ते की, किसी सपने की, और उसकी वजह से काफ़ी दुखी भी रहे हो कई दिन, जैसे कोई पर्सन रोता रहा, कोई इंसान रोता, और सी द व्हील, मैंने कहा ना कितने सारे बदलाव आ रहे हैं, कितने सारे चेंजेस आ रहे हैं।
अभी तक आपने ना अपनी ज़िंदगी की खुशियाँ, अपनी लाइफ की कमांड किसी और पर्सन के हाथ में छोड़ रखी थी कि तुम मेरे साथ हो, तुम मेरे लिए कर रहे हो तो सब कुछ अच्छा है, सब कुछ सही है। लेकिन आप कहीं ना कहीं अभी ऑप्शन टू समझ पा रहे हो कि जो खुशी है वो आपके अंदर है, वो कहीं और नहीं। अब ये दोनों ही कार्ड्स आ रहे हैं तो मैं ले लेती हूँ। वो कहीं और नहीं है, वो आपके अंदर ही है। तो बिल्कुल ये बहुत बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन है ऑप्शन टू आप लोगों के लिए, पहले ही आप लोगों को बता दूँ। एंड फिलहाल जो कुछ भी हो रहा है आपके अच्छे के लिए ही हो रहा है। इन केस अगर आप लोग नहीं समझ पा रहे हो क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, मैं कह रही हूँ आपसे कि जो कुछ हो रहा है आपके अच्छे के लिए हो रहा है। कुछ दिन बाद आके आप ये मुझे खुद बताओगे। हम्म सो, यहाँ पे फ़िलहाल अगर मैं बोलूँ कि guidance आपको क्या करने की ज़रूरत है, अगर आप इस वाली एनर्जीज में टेन ऑफ सॉर्ड्स की सब कुछ छूट गया, सब कुछ ख़त्म हो गया, अब मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, कैसे जीऊँ, कैसे रहूँ, ये सारे सवाल अगर आपके मन में है, इनके जवाब भी आपके ही अंदर हैं, लेकिन आपको बस उनको सुनने की ज़रूरत है। आप कहीं ना कहीं पता है डिनाई कर रहे हो, जो आपकी अंदर की वॉइस है, जो आपकी इनर वॉइस है, जो आपकी सोल की वॉइस है, आप उसको डिनाइल में थोड़ा सा जी रहे हो, नहीं ऐसा नहीं है, मेरा तो यही सच है, यही सब कुछ था। <laughs> क्योंकि मेरे पास इसी तरीके के comments भी आते हैं, लोग भी आते हैं, मैं समझाती भी हूँ, नहीं समझते हैं, और हर एक से बात करना हमेशा मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता है। सो ऑप्शन टू, अपना ख्याल रखो, परेशान नहीं होना है, रोना नहीं है, और रोना भी है तो एक बारी मैं सोचो कि आज मैं रोऊंगी, आज मुझे जितना रोऊंगी या रोऊंगा, जितना मुझे रोना आएगा मैं उतना आज रोऊंगा, उसके बाद मैं नहीं रोऊंगी, ठीक है ना। ये खुद ये खुद से आप प्रॉमिस करो। दे फील के यहाँ पे एनर्जी है, जैसे you know ये जो ये जो यहाँ पे जिस तरीके से इन व्हील्स के ऊपर खड़ी है, लाइक इसने अपनी ज़िंदगी को जीत लिया, ये बादलों में है, इसने अपने you know जो भी इसके सपने थे उनको पूरा कर लिया, इसने अपनी ज़िंदगी का मकसद समझ लिया, इस दुनिया को समझ लिया, इस यूनिवर्स इस यूनिवर्स को समझ लिया। तो वो एनर्जीज यहाँ पे कहीं ना कहीं है ऑप्शन टू। लाइक मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप खुद एक्सपीरियंस करोगे इन सारी चीज़ों को। कोई पर्सन आपकी लाइफ में देखो आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन वो तब आएंगे जब आप पहले खुद को हील कर लोगे, ठीक है। क्योंकि जैसे मैंने कहा कि जो कुछ भी हुआ है एक रीज़न से हुआ है, तो जब तक आप वो लेसन को सीख नहीं लोगे ना, जब तक आप उस उस मुकाम पर नहीं पहुंच जाओगे जिसलिए ये सब कुछ हुआ था, हम्म उसके बाद कोई पर्सन आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं। टेन ऑफ कप्स की यहाँ पे एनर्जी है, तो भाई प्यार आपको ज़रूर मिलेगा, एक अच्छा लाइफ पार्टनर आपको ज़रूर मिलेगा, जो खुशियाँ आप चाहते हो वो आपको ज़रूर मिलेंगी, लेकिन अभी जो समय की मांग है ना उसको पूरा करो, ठीक है ना। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी में है आप लोग कहीं ना कहीं कि सब कुछ लॉस्ट हो गया, सब कुछ खो गया, अब क्या करूँ, कैसे करूँ। पीछे मुड़ के देखो, अपना बस माइंडसेट you know आपको चेंज करना है कि कितना कुछ तो है इस जीवन में करने को। किसी एक पर्सन के आने या चले जाने से ज़िंदगी you know ख़त्म नहीं हो जाती। इस चीज़ को यहाँ पे थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। I don't know but ये पूरी रीडिंग you know ऐसे ही मूव कर रही है कि कोई आप लोग का ब्रेकअप हुआ है, कोई सेपरेशन हुआ है। बाकी जनरल रीडिंग है तो आप अपने अकॉर्डिंग लीजिएगा, कोई और सिचुएशन भी हो सकती है यहाँ पे। Okay and queen of pentacles की एनर्जी है। बहुत कहते हैं ना वो ममता सी होना आप लोगों के अंदर, बहुत ज़्यादा चीज़ों से लगाव होना, अटैचमेंट होना, अपनी फैमिली के बारे में सोचना, अपने जो भी करीबी लोग हैं उनके अच्छे के लिए सोचना। देखो अपनी अच्छाई को बरकरार रखो, भरोसा मत उठने दो, नेगेटिव नहीं होना है, ठीक है ना। ऑप्शन टू। सो चलिए अभी मैं यहाँ से कुछ डायरेक्ट मैसेजेस ले लेती हूँ ऑप्शन टू आप लोगों के लिए। Step out of your comfort zone, तो अपने कंफर्ट जोन से यहाँ पे कहा जा रहा है ऑप्शन टू की बाहर निकली है, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने का ये समय है। तभी आपको जो आपकी सोल ढूंढ रही है ना वो आप कर पाओगे। अपनी सोल के साथ कनेक्ट करो option two. Show the world the real you, ये वक्त आ गया है दुनिया को दिखाने का कि आप क्या हो असलियत में। जैसे मैंने कहा ना कि अभी तक आप लोग दूसरों के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहे इमोशनली, कि यही जैसे किसी से फ्रेंडशिप हुई तो भाई अभी उस फ्रेंड को ही सब कुछ मान लिया, भाई कॉलेज जाना है उसके साथ जाना है, जो करना है उसके साथ करना है, दोस्ती टूट गई, भरोसा उठ गया, अब क्या करें, हम तो उस पर पूरा डिपेंडेंट हो गए थे, है ना। वैसे ही किसी के साथ रिलेशनशिप में गए तो अपनी पूरी, जिसे कहते हैं ना, खुद को नौछावर कर देना सामने वाले पे, अब जो कुछ हो वो तुम ही हो, हम कुछ नहीं है। लेकिन जिस दिन आपने खुद से इस तरीके का प्यार कर लिया, जिस दिन आपने खुद को समझ लिया, उस दिन आप अपनी दुनिया के you know उस दिन आप लोगों को दिखा दोगे कि आप क्या हो। ऑप्शन टू, वही प्लीज़ खुद से प्यार करो। और यहाँ पे रोज़ क्वार्ट्ज क्रिस्टल और टाइगर्स आई आपकी हेल्प करेंगे। Rose quartz and tiger's eye दोनों ही अम, आप लोगों के लिए बहुत अच्छे रहेंगे। रोज़ क्वार्ट्स आपको सेल्फ love से भरने के लिए, टाइगर्स आई आपको हिम्मत देने के लिए, कॉन्फिडेंस देने के लिए। और ये दोनों ही जब क्रिस्टल अगर आप रोज़ क्वार्ट्स टाइगर्स आई का ब्रेसलेट पहनते हो, ठीक है ना, तो खुद से कनेक्ट करने में, आपकी सोल के साथ आपको कनेक्ट करने में आपकी हेल्प करेंगे। It's time to take action. तो भाई यहाँ पे कहा जा रहा है एक्शन लीजिए, ये एक्शन लेने का समय है। देखो भाई अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो, आपके लिए इतने सारी अपॉर्चुनिटीज़ बैठी हैं, ऑफर्स आने वाले हैं, तो अभी भी किसी चीज़ के गम में रहोगे नहीं, ठीक है ना। ये सब कुछ इसीलिए हुआ है कि आप खुद को जान सको, आप खुद को पहचान सको। Believe in the impossible. Oh my god, option तो ये पूरी रीडिंग आपको जस्ट मोटिवेट करने के लिए हो रही है, आपको वो हौसला देने के लिए हो रही है, वो आपको कॉन्फिडेंस देने के लिए हो रही है। तो जो इम्पॉसिबल अभी आपको लग रहा है वो एक्चुअली में पॉसिबल है, ठीक है ना, ये यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है।
आप सपने तो देखो, ऑप्शन टू यहाँ पे कहा जा रहा है वो सब पूरे होंगे, लेकिन आप सपने तो देखो, आप आगे तो बढ़ो, ठीक है। Your commitment is being tested. अगर आपने कोई कमिटमेंट की है कि अब तो मैं ऐसे ही करूँगी, अब मुझे नहीं सोचना, अब मुझे नहीं करनी परवाह, सो आपके कमिटमेंट को टेस्ट किया जाएगा, ठीक है। तो खुद को हील करो भाई, खुद को हील करो। मेडिटेशन करना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो मेडिटेशन ज़रूर करें। और अभी मैं देख लेती हूँ लास्ट यहाँ पे आप लोगों के लिए क्या मैसेजेस हैं। एंड हाँ, अगर आप लोग मुझसे क्रिस्टल्स परचेज करना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो। दोनों के ही जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएंगे। एंड हाँ, इस स्कैमर से सावधान रहें, मैं अपना नंबर कभी भी कमेंट बॉक्स में शेयर नहीं करती हूँ, ठीक है। So option first, if you believe, oh my God, option first. ये सारी रीडिंग मैंने कहा ना आपको मोटिवेट करने के लिए हुई है। अगर भरोसा करोगे, खुद पर विश्वास करोगे तो जो आप चाहते हो वो होगा, लेकिन अगर रोते रहोगे तो फिर रोते ही रहोगे। अभी चॉइस आपकी है ऑप्शन टू, ठीक है ना। मैनिफेस्टेशन भी कोई तब पूरी होती है जब आप खुद पर बिलीव करते हो, जब आप खुद से प्यार करते हो, जब आप खुद को समझते हो, जब आप यूनिवर्सल एनर्जीज पे ट्रस्ट रखते हो, और जब आप ये सोचते हो कि जो कुछ होता है किसी एक रीज़न से होता है, मेरे अच्छे के लिए होता है और मेरे भले के लिए होता है, ठीक है ना। कहते हैं ना कि मानो तो भगवान है, नहीं तो नहीं है, समझ रहे हो, वही यहाँ पे कहा जा रहा है। बट एक्चुअली में तो वो है ना, ये बस आपके मानने ना मानने का फ़र्क है, ठीक है। आप मानोगे, आप मानो चाहे वो नहीं मानो, पर वो तो है ही ना, समझ रहे हो मैं क्या कह रही हूँ। Take action, oh my God, take action. यहाँ पे भी देखो टेक एक्शन, ठीक है, टेक एक्शन। अब भी तो देखो दो बारी मैसेज आ गया है, अगर अब भी एक्शन नहीं लोगे तो भाई फिर मैं क्या कहूँ। हम्म, सो एक्शन लेना है, आगे बढ़ना है, ठीक है ना, अब पीछे मुड़ के नहीं देखना। बी असर्टिव, ये ऑप्शन फर्स्ट में भी था। अपनी ज़िंदगी को अपने ढंग से जियो, अपने लिए जियो, अपनी विशेष को पूरा करो, अपने लिए अच्छा सोचो, अपने आप को खुश रखो, ये यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है, ठीक है ना। सो ऑप्शन टू ये है आप लोगों की रीडिंग। यहाँ पे देख लो सक्सेस का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक, तो सक्सेस मिलेगी, लेकिन अगेन इफ यू बिलीव, अगर आप विश्वास रखोगे तो। हम्म, अगर आपने सोच ही लिया है कि मेरी किस्मत तो बुरी है तो फिर वही ऐसे ही होगा, फिर यूनिवर्स कहेगा तथास्तु। लेकिन अगर आप सोचोगे कि नहीं, मुझे कुछ करके दिखाना है, मैं इस दुनिया में किसी रीज़न से आई हूँ या आया हूँ और मुझे खुद को प्रूव करना है, मुझे कुछ अच्छा करना है, मुझे कुछ बड़ा करना है, मुझे अपने सोल पर्पस को पूरा करना है, तो फिर वैसा ही होगा, ठीक है ना। ऑप्शन टू, तो ये है आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोग को अच्छी लगी हो, आपको हेल्प मिली हो। And please option two comments करके अपनी फीडबैक को ज़रूर शेयर करिएगा। और अगर आप लोग यू नो इस रीडिंग को, इन एनर्जीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हो तो comments में आई एम रेडी ये ज़रूर टाइप करके भेजिएगा, सो दैट मुझे भी पता चले कि आपको भाई <laughs> यू नो आप लोग को फ़र्क पड़ रहा है, ये रीडिंग से आपको बेनिफिट मिल रहा है, आप लोग को सीख रहे हो, आप लोग को समझ रहे हो। तो ये जस्ट मेरे मोटिवेशन के लिए है। ओके ऑप्शन टू, सो ये है रीडिंग, आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक भी कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।